हेलो दोस्तों फीटर फाइटर चैनल में आप सभी का स्वागत है आप सभी का इंतजार खत्म हुआ और यूपी पीसेल का पेपर आ गया है देखे दोस्त ये 13 तारीक 133 2021 को देखे मैं जहां सर्गल कर रहा हूं नीचे वहां पर देखे 133 को 2021 को ये डेट जारी की गई है जिस इसमें यूपी पीसेल के ऊपर लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश राज विद्दुत उत्पाधन सेवा आयोग यूपी आर्व्यू एनल का जो पेपर था हमारा पुराना पेपर जो डिले था उसकी डेट जारी हो चुकी है तो उस डेट के मताबर कम तयारी करें क्योंकि हम में बहुत ही कम टाइम मिला है देखे मैं आगे बता देता हूं आपको किस तरीके से हमारी एकजाम होगे देखे इसमें यह लिखा हुआ है यह सीवीटी एकजाम होगा हमारा सीवीटी एकजाम का मतलब होता है हमारा कंप्यूटर बेस एकजाम होगा जिसमें हमें कंप्यू टूइसन गरेट टू-इंस्टूमेंट का जो है वो भी हमारा पांत तारी को ढ़ाई बजए से स्टाड़े 5 वजए के बीच में होगा और फार्मासिस्ट जो रहते हमारे मैडिसन वाले उनका भी उसी डेट में होगा और हमारा जो पेपर होगा फिटर का वो सबसे लास्ट मे ये के बीच होगा यानि 3 गंटे का हमारा paper होगा और जो हमारा paper 3 गंटे का होगा इसमें पूरे 200 questions आएंगे 200 questions में 1500 questions theory के आएंगे वो 50 questions non-technical के आएंगे जिसमें Hindi भी आएगी reasoning भी आएगी तो हम 200 questions की तैयारी करने में लग जाते हैं और admit card download होगा admit card हमारा 20 3 से download होगा admit card जो exam ये होना है तो दोस्ते अब time बरबाद मत करिए और लग जाइए किस तरीकी से हमें तैयारी करना है 500 number की थियोरी पढ़नी है और 50 number का non-tech पढ़ना है तो थियोरी के जितने भी आपके पास optional के notes हैं तो आप notes हों से तैयारी कीजिए और उनके main main point पर ध्यान दीजिए और 50 number की जो non-tech है उनके लिए में main main formula वगरा जो है उनकी तैयारी कीजिए और हमारे channel का सहारा लीजिए तो इसमें main main point में फिर से बता देता हूँ 20 मार्स से हम admit card डाउनलोड कर सकते हैं और 5 अपरेल को हमारा पेपर होगा 5 अपरेल को पेपर 9 वजे से 12 वजे तक 3 गंडे का पेपर होगा जिसमें 1.500 question theory के आएंगे Peter theory के आएंगे और 50 question non-tech के आएंगे तो ये ध्यान रखिए और तैयारी में लग जाईए अब समय बहुत कम है ओके वाइबर